हेलो नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ज़रूरी सूचना बताने वाला हूं। इसी वजह से आप लोग इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखेंगे और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। तो मेरे साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि बिहार विद्यालय परीक्षा के द्वारा मैट्रिक और इंटर का परीक्षा भली भांति संपन्न कर दिया गया है। अब सभी छात्रों को अपने अपने रिजल्ट का इंतज़ार है। उनको लग रहा है कि जल्द से जल्द प्रकाशित उसका रिजल्ट प्रकाशित किया जाएगा। हालांकि कुछ बच्चों का सामाजिक विज्ञान का परीक्षा जिनका द्वितीय पाली में था आ, उनका परीक्षा बेहद खराब गया है। उनका कहना है कि सामाजिक विज्ञान में द्वितीय पाली का जो प्रश्न था वह सिलेबस से बाहर था, इसलिए अधिकांश बच्चों का सामाजिक विज्ञान का परीक्षा अच्छा नहीं गया है। हालांकि अब Bihar Board के द्वारा इसका परीक्षा फिर से नहीं लिया जाएगा क्योंकि अब रिजल्ट का समय आ चुका है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा रिजल्ट को लेकर अभी कोई भी आधिकारिक सूचना जारी नहीं किया गया है, लेकिन कयास लगाए मतलब लेकिन अनुमान लगाया जा रहा है कि मार्च के अंत तक मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। बीते कुछ दिनों पहले बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा एक परीक्षा कैलेंडर जारी किया गया था, जिसमें मैट्रिक वार्षिक परीक्षा, इंटर परीक्षा से संबंधित जितने भी प्रकार के कार्यक्रम किए जाते हैं, जैसे रजिस्ट्रेशन हो, एडमिट कार्ड हो, रिजल्ट हो, परीक्षा को परीक्षा हो, तमाम प्रकार की जानकारी उसमें साझा किया गया था। और उसमें मैट्रिक वार्षिक परीक्षा को लेकर बताया गया था कि मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2023 का परीक्षा फल का प्रकाशन मार्च अप्रैल में किया जाएगा। इस नोटिस और आपको बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा लेने के बाद अब रिजल्ट में पूरी तरह से जुट गया है। आपको बता दें कि Bihar Board परीक्षा लेने के बाद अब रिजल्ट में पूरी तरह से जुट गया है। कॉपी जांच की प्रक्रिया लगभग समाप्त होने वाला है और अब बहुत जल्द ही बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा मैट्रिक का रिजल्ट प्रकाशित किया जाएगा। आपको बता दें कि Bihar Board के द्वारा सर्वप्रथम इंटर का रिजल्ट जारी किया जाएगा। जानकारी के लिए बता दूं कि अब एक से दो दिनों में इंटर का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। उसके पश्चात मैट्रिक का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। बहुत सारे परीक्षा केंद्रों पर कॉपी की जांच शुरू कर दी गई है और काफ़ी तीव्र गति से इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जा रहा है। अब आपके मन में एक प्रश्न उठता होगा कि क्या सामाजिक विज्ञान का परीक्षा होगा रद्द? जैसा कि आप सभी को पता है कि सामाजिक विज्ञान के द्वितीय पाली के परीक्षा में बहुत सारे प्रश्न सिलेबस से बाहर के थे। ऐसे में काफ़ी सारे छात्रों का परीक्षा तो बहुत ही ज़्यादा खराब गया। अब सभी छात्र सोच रहे हैं कि क्या फिर से सामाजिक विज्ञान के परीक्षा को लिया जाएगा तथा जिन छात्रों का द्वितीय पाली में परीक्षा था उनका परीक्षा कैसे लिया जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा कोई भी परीक्षा दोबारा नहीं लिया जाएगा। इसमें बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा कदम उठाया जा सकता है। द्वितीय पाली वाले परीक्षा को थोड़ा सा नंबर ज़्यादा दे दिया जाए, इसके अलावा और कोई दूसरा रास्ता नहीं है। तो माय डियर स्टूडेंट्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।